और देखिए, इस बीच दिल्ली से बड़ी खबर आ रही है। BJP सांसद पर lathicharge के मामले में लोकसभा विशेषाधिकार समिति एक्शन में है। सात अधिकारियों को दिल्ली तलब किया गया है। janardan singh sigriwal पर lathicharge हुई थी। लोकसभा अध्यक्ष से शिकायत की गई थी। प्रोटोकॉल के उल्लंघन की शिकायत की गई थी। इक्कीस सितंबर को विशेषाधिकार समिति की बैठक है। डीजीपी आर एस भट्टी भी बुलाए गए हैं। डीएम चंद्रशेखर सिंह भी तलब किए गए हैं। एस एस पी राजीव मिश्रा भी बुलाए गए हैं। तो ये दिल्ली से बड़ी खबर, जहां कई अधिकारियों को तलब किया गया है। तो ये तस्वीर उस वक्त की है जब lathicharge Janardan Singh Sigriwal के ऊपर किया गया था। इसको लेकर के प्रोटोकॉल के उल्लंघन की शिकायत की गई थी और इस मामले में लोकसभा विशेषाधिकार समिति का एक्शन देखने को मिला है। सात अधिकारियों को दिल्ली तलब किया गया है, जिसमें डीजीपी आर एस भट्टी बुलाए गए हैं, साथ ही डीएम चंद्रशेखर सिंह भी तलब किए गए हैं, एस एस पी राजीव मिश्रा भी बुलाए गए हैं। और फोन लाइन पर शैलेंद्र हमारे सहयोगी जुड़े हैं। शैलेंद्र, एक्शन में नजर यह समिति आ रही है, लोकसभा विशेषाधिकार समिति, कई अधिकारियों को तलब किया गया है। क्या लग रहा है कि अब आगे क्या होगा?
बिल्कुल, देखिए, जब ये घटना घटी थी उसके बाद से ही janardan singh sigriwal ने इस मामले को काफी मजबूती से रखा था और उन्होंने लोकसभा के विशेषाधिकार समिति को भी यह मामला दिया था। लोकसभा को भी इस बात की जानकारी दी थी कि उनके साथ किस तरीके से घटना घटी है, जिस पर अब जो वहां लोकसभा का जो विशेषाधिकार समिति है उसके द्वारा बिहार से इन अधिकारियों को बुलाया गया है। डीजीपी के साथ साथ तमाम जो अन्य अधिकारी हैं उन्हें आ, बुलाया गया है कि आखिर क्या हुआ, उसकी इसकी पूरी जानकारी लेने के लिए। और जो जो इक्कीस तारीख को बैठक होनी होनी है, उस बैठक में इन तमाम लोगों को वहां जाना है। और सबसे बड़ी बात है कि जिस तरीके से यह घटना घटी है उस घटना के बाद से ही आ, कई सवाल उठ रहे थे। खासतौर पर जो भाजपा के लोग हैं उनके द्वारा सवाल उठ रहे थे कि जो कार्रवाई है पुलिस की ये काफी बर्बरपूर्ण कार्रवाई है। और janardan singh sigriwal को जिस तरीके से पुलिस के द्वारा पीटा गया था वो वीडियो भी सामने आया। वो वीडियो लगातार तमाम चैनलों पर और चला। उसके बाद से ही कहीं ना कहीं जो ये जो पूरा मामला है, इस मामले को लेकर के janardan singh sigriwal Lok Sabha गए, वहां उन्होंने इस पूरी बात की जानकारी दी विशेषाधिकार समिति को। और उसके बाद अब इन तमाम अधिकारियों को वहां बुलाया गया है इक्कीस नौ को कि वहां आइए और आकर के अपनी पूरी बात बताइए। मतलब स्थिति स्पष्ट करने के लिए ये कहा जाएगा कि आखिर बताइए कि किस तरीके से ये पूरी जो कार्रवाई की गई, क्यों की गई, क्योंकि एक सांसद पर lathicharge हुआ था और उसके उसके बाद वो घायल भी हुए थे, अस्पताल में भी भर्ती हुए थे। तो कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि अब इस पूरे मामले यह पूरा जो मामला है लोकसभा का विशेषाधिकार समिति में है। देखना होगा कि वहां से अब आगे इस मामले में क्या कार्रवाई होती है। लेकिन फिलहाल इन बिहार के डी जी पी के डी जी पी सहित सात जो बड़े अधिकारी हैं उन्हें बुलाया गया है दिल्ली विशेषाधिकार समिति की अगली बैठक में।
हम्म
जी।
जी चलिए, शुक्रिया शैलेंद्र जानकारी के लिए आपका।